नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का infotech farming leader चैनल पर। किसान साथियों, आज तारीख हो चुकी है 12 नवंबर 2022 और दिन हो चुका है शनिवार का। शनिवार है किसान साथियों, समय हुआ है अभी नौ बज के पंद्रह मिनट सोलह मिनट। किसान साथियों, आज शाजापुर मंडी बंद है और भी कुछ मंडियां बंद है, लेकिन हमारी इंदौर मंडी आज रनिंग है, यानी कि चालू है, अपने कार्यरत पर है। किसान साथियों, आपको इस वीडियो के अंदर में करीब इंदौर मंडी सहित तेरह मंडियों की जानकारी देने वाला हूं, प्याज के भाव की कल के और इंदौर मंडी की आज की आवक की और कल के भाव की जानकारी दूंगा। छोटा सा एडवर्टाइजमेंट है आपके लिए। पंचानवे प्रतिशत अंकुरण है, नेफिट का एलोरा और प्रशांत का बेस्ट क्वालिटी प्याज बीज कण, फ्री कैश ऑन डिलीवरी। किसान साथियों, प्याज बीज के लिए संपर्क करें तुरंत इस नंबर पर। गोपाल जी पाटीदार, नंबर है triple nine three seven double three eight five three, निन्यानवे नौ सौ सैंतीस तैंतीस आठ सौ तिरपन। किसान साथियों, अगर उच्चतम क्वालिटी का प्याज बीज पाना चाहते हैं किसान साथियों, तो तुरंत इस नंबर पर आप कॉल करके प्याज बीज मंगवा सकते हैं, triple nine three seven double three eight five three. किसान साथियों, हम बात करेंगे आज करीब तेरह मंडियों की, इंदौर मंडी सहित। उससे पहले आ, मैं कुछ मंडियों की आपको जानकारी दूंगा, जैसे कि इंदौर मंडी और शाजापुर मंडी, उज्जैन मंडी, पोलाई मंडी, तमाम मंडियों में अगर मैं कल की बात करूं तो शाजापुर मंडी में कल ऊपर में टॉप क्वालिटी प्याज का भाव रहा था सोलह सौ रुपये तक, एक का दुक्का लट। ज़्यादातर माल किसान साथियों पंद्रह सौ रुपये तक बिक्री हुई। उसका क्या कारण है? देखिए किसान साथियों, शुक्रवार के गुरुवार के दिन पंद्रह सोलह रुपये तक अच्छा खासा माल बिका और सत्रह सौ रुपये में कुछ एक लोड बिके। लेकिन शुक्रवार के दिन पंद्रह सौ रुपये में ज़्यादातर लोड बिके और एक दो लोड सोलह सौ तक बिका। एक रुपया माइनस क्यों हुआ? तो मैंने बुधवार को ही आपको जानकारी दे दी थी कि अगर आवक बढ़ाएंगे तो एक रुपया माइनस होगा, सेम आवक ले जाएंगे तो भाव आपको सेम मिलेगा, आवक में थोड़ी सी कमी होगी पाँच एक हज़ार कट्टे की तो एक रुपया भाव तेज होगा। हुआ क्या, जैसे ही आवक बढ़ी दस हज़ार कट्टे की, बीस हज़ार कट्टे थे बुधवार को तो सत्रह सौ तक चला गया भाव। गुरुवार के दिन, शुक्रवार के बुधवार को, गुरुवार के दिन कितना गया माल, सॉरी गुरुवार की बात कर रहा हूँ, गुरुवार को माल कम था, अच्छा खासा भाव आया। शुक्रवार को माल ज़्यादा आया, करीबन चालीस हज़ार कट्टे, भाव डाउन धड़ाम से गिर गया एक रुपया। तो कहने का मतलब सीधा तात्पर्य यही है कि आप जितना ज़्यादा आवक पे कंट्रोल करेंगे उतना ही आपको भाव मिलेगा। लेकिन परिस्थिति में समझ सकता हूँ कि सभी किसानों का जो प्याज है उगने लगा है, जर्मिनेशन होने लगा है। मेरा तो इतना सा निवेदन है कि आप ये आठ दिन है आपके पास, आठ से दस दिन, इस दस दिन में आपका प्याज निकाल लीजिए। अच्छी क्वालिटी का प्याज है तो वो चल जाएगा एक महीना और, लेकिन ख़राब क्वालिटी का प्याज ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन और टिक पाएगा। इसके बाद ओस ज़्यादा गिरेगा, इसके बाद ख़राब हो जाएगा। तो इस दस दिन में आपको प्याज निकालना है और धीरे धीरे निकालना है। आपके पास अगर मान के चलिए पाँच सौ कट्टे हैं, तो आप दस दिन में उसको डिवाइड कर दीजिए कि मुझे एक दिन में इतने कट्टे लेके जाना है कि मेरे दस पचास जो है पाँच सौ कट्टे निकल सके। और जिन भाई के पास मात्र सौ कट्टे बचे हुए हैं उनके पास दस दिन है, वो बीस कट्टे से ज़्यादा ले ही नहीं जाए मंडी, पंद्रह कट्टे बीस कट्टे डेली लेके चले जाए, दस दिन में उनका माल निकल जाएगा। जिनके पास दो सौ कट्टे हैं वो तीस कट्टे लेके चले जाइए, पच्चीस तीस कट्टे। और जिनके पास तीन सौ कट्टे हैं वो पैंतीस कट्टे, जिनके पास चार सौ कट्टे वो चालीस कट्टे रोज़, और जिनके पास पाँच सौ कट्टे हैं वो पैंतालीस पचास कट्टे रोज़। इससे ज़्यादा तो लेके जाना ही नहीं मंडी में, पचास कट्टे तो बहुत ज़्यादा बता दिए मैंने किसान साथियों। तो ये थी किसान साथियों कुछ एडवाइस मेरी तरफ से। किसान साथियों, मैंने थंबनेल में ऐड किया है प्याज भाव और आवक बारह नवंबर, यानी कि आज की मैं आवक दूंगा आपको इंदौर मंडी की और आ, कल का भाव दूंगा, क्योंकि इंदौर मंडी में बोली स्टार्ट होती है दस बजे और अभी सवा नौ का समय हुआ है। प्याज भाव में हल्की सी तेज़ी आज बन सकती है क्या किसान साथियों? तो मुझे लग रहा है कि बन सकती है। साथ ही साथ किसान साथियों, क्रिसिल के रिपोर्ट में भी दिखाई दर्शाई गई है, तेज़ी दर्शाई गई है प्याज भाव में। तो कहने का मतलब सीधा सा तात्पर्य ये है कि क्रिसिल में की जो रिपोर्ट आई है किसान साथियों, उसमें हंड्रेड परसेंट दर्शाया गया है कि प्याज का भाव कहीं ना कहीं बढ़ने के चांस है, लेकिन वो अच्छी क्वालिटी का प्याज होना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, प्याज में कमी आनी चाहिए। तीसरी चीज़, प्याज को एक सीमित मात्रा में अगर मंडी में प्याज आता है तो ही तेज़ी हमें देखने को मिलेगी आगे। चलिए किसान साथियों, बात कर लेते हैं इंदौर मंडी की। इंदौर मंडी में आज आवक के प्याज की आवक है पचास हज़ार कट्टे, आलू की आवक है किसान साथियों बीस हज़ार कट्टे, वहीं लहसुन की आवक है पंद्रह हज़ार कट्टे। तो टोटल मिला के पिचासी हज़ार कट्टे की आज आवक देखने को मिली है। प्याज सीमित मात्रा में, आलू और लहसुन बढ़ चुके हैं, क्योंकि आलू का भी अब क्या है, समय निकल गया है, तो इसलिए आलू सब निकालने लगे हैं। जिसको बोना था उन्होंने बो लिया, बाकी बचा उसको बेचना ही पड़ेगा। रही बात लहसुन की, तो लहसुन का भी अब समय आ गया है। लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट लोग किसानों ने लहसुन का की बुआई कर दी है, कुछ बचे हैं वो अभी बो देंगे, इसलिए लहसुन को भी तेज़ी से निकाल रहे हैं सभी किसान भाई। बा किसान साथियों, कल के अगर प्याज के भाव की बात करूं मैं इंदौर मंडी, तो कल इंदौर मंडी में टॉप क्वालिटी एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर जो प्याज है पंद्रह सौ से लगा के उन्नीस सौ रुपये तक बिका है, देसी प्याज, पुराना प्याज। बात करें नए प्याज की, तो नया प्याज किसान साथियों दो हज़ार तक बिका है, एक हज़ार से लगा के। चलिए किसान साथियों, अब हम बात करेंगे कल लहसुन क्या भाव बिकी, तो लहसुन किसान साथियों चार हज़ार रुपये तक अच्छी क्वालिटी की ऊटी और जीटू हमारी तीन हज़ार रुपये तक और देसी हमारी पच्चीस सौ रुपये टच हुई थी। आलू किसान साथियों सोलह सौ रुपये तक बिका था हमारा ज्योति का कल साढ़े सोलह सौ रुपये तक, एक लाख साढ़े सत्रह सौ तक गया था किसान साथियों। अब हम बात करेंगे किसान साथियों बारह मंडियों की। नामपुर मंडी की बात करेंगे किसान साथियों, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज चौबीस सौ रुपये से लगा के अट्ठाईस सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। कहाँ पे? नामपुर मंडी में, नासिक की नामपुर मंडी किसान साथियों है। मैं सिर्फ आपको ऊपर ऊपर के भाव दे रहा हूँ। बात करें किसान साथियों नासिक की येवला मंडी की, यहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज पच्चीस सौ रुपये से लगा के अट्ठाईस सौ अड़सठ, दो हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। बात करें किसान भाइयों नासिक की कलवण मंडी, अभोणा अभोणा कलवण जो दो मंडियाँ रहती है, एक अभोणा और एक कलवण। तो कलवण आ, ये बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, तालुका बोलते हैं। कलवण जो है वो तालुका है। और यहाँ पर जो किसान साथियों रेट है एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है, ऊपर ऊपर के जो रेट बिकते हैं ना, वो वही रेट मैं आपको बता रहा हूँ, मॉडल भाव नहीं बता रहा हूँ। कलवण मंडी में किसान साथियों एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है वो सत्ताईस सौ रुपये से लगा के बत्तीस सौ दस रुपये तक बिका है। मालेगांव की बात करूंगा किसान साथियों, माले मालेगांव मुंगसे मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज इक्कीस सौ से लगा के पच्चीस सौ रुपये। लासलगांव मंडी में किसान साथियों पच्चीस सौ रुपये से लगा के अट्ठाईस सौ रुपये एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज, जबकि पैंतीस सौ रुपये हो गया था, सात सौ रुपये डाउन वहीं पर भी, वहाँ पे भी हुआ है सात सौ रुपये डाउन। तो हमारे इधर भी सात सौ, आठ सौ, हज़ार रुपये के लगभग हमारे इधर डाउन हुआ है। हमारे इधर ज़्यादा डाउन हुआ है, उधर कम हुआ है। बात करें किसान साथियों नासिक की सटाना मंडी की, यहाँ गोल्टी सात सौ पच्चीस से चौदह सौ पंचानवे रुपये तक गई है। गोल्टा प्याज पंद्रह सौ से दो हज़ार गया है। मीडियम प्याज इक्कीस सौ से पच्चीस सौ रुपये। मुक्कल प्याज किसान भाइयों छब्बीस सौ से तीन हज़ार रुपये। एक्स्ट्रा सुपर प्याज किसान साथियों इकतीस सौ रुपये से लगा के बत्तीस सौ रुपये। और एक्सपोर्ट क्वालिटी का जो सुपर प्याज है वो एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज बत्तीस सौ पचास से चौंतीस सौ पचपन रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। आ, कहने का सीधा तात्पर्य यह है कि किसान साथियों सटाना मंडी में भाव बहुत तेज है। सटाना और एक कलवण और एक अभुणा, ये दोनों मंडियां बहुत ज़्यादातर भाव अच्छा दे रही है किसान साथियों, मैंने देखा है ये। बात करें किसान साथियों नासिक की दिंडोरी मंडी की, नासिक की दिंडोरी मंडी में एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज पच्चीस सौ से लगा के अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये। पीपलगांव बसवंत मंडी में किसान साथियों गोल्टी बिकी चार सौ से बारह सौ रुपये, गोल्टा तेरह सौ से दो हज़ार रुपये, मीडियम प्याज इक्कीस सौ से तेईस सौ रुपये, मुक्कल प्याज तेईस सौ से पच्चीस सौ रुपये, एक्स्ट्रा सुपर प्याज छब्बीस सौ से अट्ठाईस सौ रुपये और एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज उनतीस सौ से लगा के इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका है। और पीपलगांव बसवंत मंडी के आधार पर सभी मंडियाँ चलती है। बात करें किसान, अब बात करेंगे किसान साथियों सोलापुर मंडी की। सोलापुर मंडी में किसान साथियों एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज उनतीस सौ से लगा के तीन हज़ार रुपये। महाराष्ट्र की पुणे मंडी में किसान साथियों एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज पच्चीस सौ से छब्बीस सौ रुपये। कर्नाटक की मैसूर मंडी में किसान साथियों बाईस सौ से चौबीस सौ रुपये और चेन्नई मंडी की अगर बात करें एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज बत्तीस सौ से चौंतीस सौ रुपये बिका है किसान साथियों। तो ये थी किसान साथियों तमाम मंडियों की जानकारी। मुंबई एपीएमसी मार्केट छूट चुका है किसान साथियों। मुंबई एपीएमसी मार्केट की अगर बात करें तो यहाँ पर रेट है किसान साथियों छब्बीस सौ रुपये से लगा के उनतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से एक्सपोर्ट क्वालिटी का प्याज बिका है। किसान साथियों आपको जानकारी कैसी लगी हमारे द्वारा दी गई, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तमाम किसान दाताओं से, अन्नदाताओं से एक रिक्वेस्ट यही रहती है हमेशा मेरी, वीडियो खत्म होने के बाद रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करा करें आप। आपसे निवेदन है मेरा है किसान साथियों। किसान साथियों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो हमारे और भी अन्नदाताओं तक, किसान भाइयों तक शेयर करें व्हाट्सएप के माध्यम से और फेसबुक के माध्यम से। एक निवेदन रहेगा किसान साथियों आपसे और, शाजापुर मंडी में आप परसों माल लेके जा रहे हैं, कल तो संडे है, परसों लेके जा रहे हैं, बहुत कम मात्रा में लेके जाएं। सभी किसान भाइयों का धन्यवाद। जय जवान जय किसान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय।